नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। Amisha Patel ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि उन्हें चलते चलते मुन्ना भाई एमबीबीएस और तेरे नाम जैसे फिल्मों का Offer आया था, लेकिन उन्होंने उसे रिजेक्ट कर दिया। आगे वो क्या कुछ कहती हैं, सब कुछ आपको आगे के वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। हाल ही में Amisha Patel ने कहा है कि उन्हें चलते चलते तेरे नाम और मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसी फिल्मों के Offer आए थे। उन्होंने कहा कि Busy शेड्यूल और कुछ पर्सनल कारणों की वजह से उन्होंने इन फिल्मों के Offer को ठुकरा दिए थे। Amisha Patel ने ऋतिक रोशन के साथ फिल्म कहो ना प्यार है से डेब्यू किया था। इसके बाद अमीषा सनी देओल के साथ नजर आई। वहीं जब अमीषा से ये पूछा गया कि क्या उन्हें अब इन फिल्मों को ठुकराने का अफसोस नहीं है, तो उन्होंने कहा, मैंने कई फिल्मों के Offer रिजेक्ट किए हैं। शाहरुख खान के साथ चलते चलते, संजय दत्त की मुन्ना भाई एमबीबीएस और सलमान खान स्टारर फिल्म तेरे नाम जैसी फिल्मों के Offer भी थे, लेकिन उस समय मैंने Busy शेड्यूल की वजह से हाँ नहीं की। वहीं Busy थी इसलिए अब ज़्यादा अफसोस भी नहीं है। अमीषा ने कहा कि उन्होंने पहले भी दूसरे प्रोजेक्ट्स को कमिटमेंट दे दिया था, इसीलिए उन्हें ये Offer रिजेक्ट करने पड़े। फिल्म चलते चलते 2003 में शाहरुख खान के साथ रानी मुखर्जी ने काम किया था। वहीं मुन्ना भाई एमबीबीएस 2003 में संजय दत्त के साथ ग्रेसी सिंह थी। ग्रेसी ने आमिर खान की फिल्म लगान से डेब्यू किया था। फिल्म तेरे नाम में सलमान खान के साथ भूमिका चावला लीड रोल में थी। Amisha Patel ने इस बीच बॉबी देओल के साथ हमराज में काम किया। ये फिल्म 2002 में आई थी। इसके अलावा अमीषा 2005 में रिलीज हुई मंगल पांडे में भी दिखी है। 2007 में अमीषा के मेनन और शबाना आजमी के साथ हनीमून ट्रेवल्स प्राइवेट लिमिटेड में दिखी थी। इसके बाद 2008 में अमीषा सैफ अली खान और रानी मुखर्जी के साथ थोड़ा प्यार थोड़ा मैजिक में कैमियो रोल में दिखी थी। Amisha Patel और सनी देओल स्टारर फिल्म गदर 2 इस साल की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है। फिल्म ने रिलीज के बाद महज सात दिनों में ही करीब तीन से आठ करोड़ की कमाई कर ली है। Amisha Patel ने एक इंटरव्यू में कहा है कि वो ऋतिक रोशन के साथ फिल्म कहो ना प्यार है का सीक्वल करना चाहती है। जैसा कि Amisha Patel ने इंटरव्यू के दौरान बताया कि उन्हें चलते चलते और तेरे नाम अब मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसे कई फिल्मों को रिजेक्ट किया, लेकिन उनसे जब पूछा गया कि अब आपको अफसोस हो रहा होगा तो उन्होंने कहा कि नहीं, उस समय Busy शेड्यूल था जिसकी वजह से मुझे कोई अफसोस नहीं रहा। बाकी इस पूरे मामले पर आपका क्या कुछ कहना है, आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें ek news24. अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।